नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, प्रीवियस एग्जाम से मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस इस वीडियो में मैंने शामिल किए हैं और general science के क्रैश कोर्स का काम करेगा ये वीडियो आपके। और फ्रेंड्स, प्रत्येक क्वेश्चन के साथ में उस एग्जाम का नाम भी लिखा हुआ है जिस भी एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो सभी के सभी क्वेश्चन बड़े लेवल के एग्जाम से हैं। तो पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। कोशिका के नाभिक के अलावा किस अंग में डीएनए पाया जाता है? तो नाभिक में पाया जाता है एक तो सेल के, और उसके अलावा कहाँ पर पाया जाता है डीएनए? किस में पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। याद रखिए फ्रेंड्स। विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? विटामिन सी की कमी से हो जाती है कौन सी बीमारी? स्कर्वी। स्कर्वी रोग हो जाता है, मसूड़े फूल जाते हैं इस रोग में। नेक्स्ट, विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? रिकेटस या फिर रतौंधी? लिख के बताइए कमेंट्स में। सिनकोना के वृक्ष से कौन सी औषधि बनाई जाती है? तो सिनकोना का वृक्ष फ्रेंड्स कुनैन की दवा बनाने में काम लिया जाता है। और कुनैन की दवा किस बीमारी में काम आती है? मलेरिया में। मलेरिया रोग में काम आती है कुनैन की, कड़वी होती है ये दवा। आवर्त सारणी में कौन सा पहला तत्व है? आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा होता है? हाइड्रोजन। इसका एटॉमिक नंबर क्या है? एक। इसी कारण से आवर्त सारणी का पीरियोडिक टेबल का पहला तत्व कहलाता है। नेक्स्ट है, कार्बोहाइड्रेट पाचन में आखिरी उत्पाद क्या है? कार्बोहाइड्रेट के पाचन में आखिरी उत्पाद होता है मोनोसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड्स होता है कार्बोहाइड्रेट के पाचन में आखिरी उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के पहले परमाणु रिएक्टर का नाम क्या था? तो भारत का पहला परमाणु रिएक्टर था, उसका नाम था अप्सरा। और ये अप्सरा परमाणु रिएक्टर, इतना ही आंसर रहेगा वैसे इस क्वेश्चन का, और डिटेल दे देता हूँ। ये पहला परमाणु रिएक्टर, न्यूक्लियर रिएक्टर कब बना था? उन्नीस सौ छप्पन में। और कहाँ पर बना था? ट्राम्बे, मुंबई के निकट एक जगह है ट्राम्बे, महाराष्ट्र में, वहाँ पर बना था। और इसको किसने बनाया था? बार्क ने। बार्क की फुल फॉर्म होती है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने इसको बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोनोमियल नाम पद्धति, इसको द्विनाम नाम पद्धति भी बोलते हैं, किसने प्रस्तावित की थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कार्ल लीनियस ने। सारे के सारे जनरल क्वेश्चन ही हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कार्ल लीनियस ने ये प्रस्तावित किया था। नेक्स्ट, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि मास्टर ग्लैंड कहलाती है? मास्टर ग्रंथि कहलाती है कौन सी ग्रंथि? तो इसका हिंदी में नाम है पीयूष ग्रंथि और इंग्लिश में पिट्यूटरी ग्रंथि। पिट्यूटरी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि कहलाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी तथा सूर्य की निकटतम स्थिति को क्या नाम देते हैं? जब पृथ्वी और सूर्य अपने निकटतम होते हैं, किस डेट को होते हैं ये फ्रेंड्स? तीन जनवरी को। तो इस स्थिति को जानते हैं, इसका आंसर रहेगा उपसौर। और एक और घटना होती है अपसौर की, जब पृथ्वी और सूर्य अधिकतम दूरी पर होते हैं, वो कब होती है? चार जुलाई को, उसको नाम देते हैं अपसौर। तो याद रखें फ्रेंड्स, थोड़ा सा ही डिफरेंस है दोनों घटनाओं में, सबसे दूर और सबसे नज़दीक। और डेट भी याद रखिए, ये भी पूछी जाती है एग्जाम्स में। अनैच्छिक पेशियाँ किसके द्वारा नियंत्रित होती है? तो मस्तिष्क का एक भाग है जिसके द्वारा नियंत्रित होती हैं अनैच्छिक पेशियाँ, सेरिब्रम। सेरिब्रम इसका नाम है। फ्रेंड्स, गोविंद सागर जलाशय जो है वो भाखड़ा नांगल बांध का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला भारी जल बनाने का प्लांट कहाँ स्थापित किया गया था? तो फ्रेंड्स, कहाँ पर स्थापित किया गया था ये? नांगल पंजाब में। नांगल पंजाब में स्थापित किया गया था। आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताना है कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है। और भाखड़ा नांगल बांध का एक हिस्सा है गोविंद सागर जलाशय के, बहुत ही फेमस है। ये किस नदी पर है भाखड़ा नांगल बांध? हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? इसकी खोज की थी हेनरी कैवेंडिश ने, याद रखें। और ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? जोसेफ प्रिस्टले ने। जोसेफ प्रिस्टले ने ऑक्सीजन की खोज की थी। समुद्र की सिप्पी किस कारण से सुनहरी दिखाई देती हैं? तो ये प्रकाश के ध्रुवण प्रभाव के कारण सुनहरी दिखाई देती हैं समुद्री सिप्पी। Next, C H four, C H four इसको क्या बोलते हैं? मीथेन बोलते हैं। में कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? तो इसमें कार्बन की संयोजकता होती है चार, चार रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट, सोडियम कार्बोनेट का प्रचलित नाम क्या है? सोडियम कार्बोनेट का प्रचलित नाम क्या है फ्रेंड्स? वॉशिंग सोडा, यानी कपड़े धोने का सोडा। और सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या है प्रचलित नाम, पॉपुलर नेम? बेकिंग सोडा, यानी खाने वाला सोडा। ये होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। इसका सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला होता है N A H C O three. Next, किस ग्रह के चांद का नाम टाइटन है? तो इस ग्रह का नाम है फ्रेंड्स शनि, सैचुरन। सैचुरन ग्रह के चांद यानी इसके उपग्रह का, चांद से यहाँ मतलब है उपग्रह से, इसके उपग्रह का नाम क्या है? टाइटन। नेक्स्ट, ये है फ्रेंड्स, कच्चे आम, आमों और अंगूरों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इस अम्ल का नाम है टार्ट्रिक अम्ल। खट्टी चीज़ों में पाया जाता है टार्ट्रिक अम्ल। किसे वॉइस बॉक्स ध्वनि शैली कहा जाता है? किसको कहा जाता है? लैरिंक्स को।
फ्रेंड्स, बहुत ही इजी इजी और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। यदि इनको आप छोड़ते हो एग्जाम में तो आप बाहर हो जाते हो, क्योंकि ये इजी इजी क्वेश्चंस हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे। भारत का पहला परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था फ्रेंड्स तारापुर में। नेक्स्ट, भोपाल गैस त्रासदी के दौरान किस गैस का रिसाव हुआ था? तो इस गैस का नाम था फ्रेंड्स, शॉर्ट नेम था M I C, methyl isocyanate. Methyl isocyanates का रिसाव हुआ था भोपाल गैस त्रासदी के दौरान। नेक्स्ट, मोबाइल फ़ोन में प्रयुक्त होने वाली सिम का विस्तृत अर्थ क्या है? तो इसका पूरा नाम क्या है? सिम की फुल फॉर्म यहाँ पूछ रखी है। सिम की फुल फॉर्म होती है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ये सिम की फुल फॉर्म होती है। कौन सा तत्व कमरे के सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में होता है? तो कमरे का रूम टेम्परेचर कितना होता है फ्रेंड्स? science की भाषा में 25 डिग्री सेल्सियस। इस तापमान पर द्रव अवस्था में लिक्विड फॉर्म में कौन सा पदार्थ रहता है? पारा। पारा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मरकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> शल्य चिकित्सा में प्रयोग किए जाने वाले निश्चेतक के आविष्कारक कौन है? तो इसका आंसर रहेगा विलियम मोर्टन। विलियम मोर्टन इसके आविष्कारक हैं। नेक्स्ट, मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं यानी इंग्लिश में बोलते हैं इसको रेड ब्लड ब्लड सेल्स का निर्माण कहाँ पर होता है? तो उस जगह का नाम है अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा को इंग्लिश में बोलते हैं बोन मैरो। वहाँ पर आरबीसी का निर्माण होता है। अब तक ज्ञात सबसे भारी तत्व का परमाणु क्रमांक क्या है? सबसे भारी तत्व का परमाणु क्रमांक है 118। नेक्स्ट, विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी टू को बोलते हैं फ्रेंड्स राइबोफ्लेविन, और बी वन को क्या बोलते हैं? थायामीन। थायामीन। और विटामिन बी को भी कॉमनली थायामीन ही बोल देते हैं। विटामिन ए को रेटिनॉल। फ्रेंड्स, वीडियो को डाउनलोड करके दो तीन बार देखिए, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन मदद करता है? तो इस विटामिन का नाम है विटामिन के। ये रक्त का थक्का जमाने में मदद करता है। हाइड्रोजन के एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या होता है? एटॉमिक नंबर होता है एक, और इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या होती है जीरो, एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता इसके। किसे येलो केक कहा जाता है? येलो केक किसको कहा जाता है? प्राकृतिक यूरेनियम को, नेचुरल यूरेनियम को येलो केक बोलते हैं, इसका निकनेम देते हैं फ्रेंड्स इसको। हवाई जहाज़ का आविष्कारक कौन है? हवाई जहाज़ का आविष्कारक, एरोप्लेन का आविष्कार किन्होंने किया था? राइट ब्रदर्स ने, याद रखें। नेक्स्ट, वह कौन सा ग्रह है जो सूर्य के की एक परिक्रमा पूरी करने में अट्ठासी दिन का समय लेता है? केवल अट्ठासी दिन में सूर्य की एक परिक्रमा पूरी कर लेता है, उस ग्रह का नाम है बुध। बुध उस ग्रह का नाम है।
नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका के किस अंग को शक्ति गृह यानी पावर हाउस बोलते हैं, इंग्लिश में पावर हाउस बोलते हैं। तो कोशिका का कौन सा अंग होता है फ्रेंड्स? इसका आंसर रहेगा माइटोकॉन्ड्रिया। और इस वीडियो के पहले क्वेश्चन का भी आंसर क्या था? माइटोकॉन्ड्रिया। तो क्वेश्चन क्या था कि किसी भी कोशिका के नाभिक के अलावा कहाँ पर डीएनए उपस्थित होता है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए भी होता है, ये भी ध्यान रखें फ्रेंड्स। कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है? तो कौन सा ऐसा एलिमेंट है सभी एलिमेंट्स में से जो सभी कार्बनिक पदार्थों में मिलता है, वो कौन सा है? कार्बन। कार्बन सभी कार्बनिक पदार्थों यौगिकों में पाया जाता है। मेंडल ने मटर में कुल कितने लक्षणों का वंशागति अध्ययन किया था? तो मटर में कुल कितने लक्षणों का वंशागति अध्ययन किया था? सात, सात लक्षणों का। और मेंडल को ही फ्रेंड्स अनुवांशिकता का जनक बोला जाता है, father of genetics. Cigarette lighter में कौन सी गैस द्रवीकृत रूप में भरी जाती है? सिगरेट लाइटर में क्या होती है फ्रेंड्स? एलपीजी। और एलपीजी का मुख्य घटक क्या होता है? ब्यूटेन। तो सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है? इसका आंसर रहेगा ब्यूटेन। ब्यूटेन सिगरेट लाइटर में भरी जाती है। कौन सा एंजाइम सबसे पहले क्रिस्टलीकृत किया गया था? उस एंजाइम का नाम था यूरिएज। ये सबसे पहले क्रिस्टलीकृत किया गया था एंजाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वह पहला शहर कौन सा है जहां फोर जी मोबाइल सेवा प्रारंभ की गई थी? तो इस शहर का निकनेम है friends Silicon Valley of India. Bharat की सिलिकॉन घाटी भी इसको बोलते हैं शॉर्ट में। तो फोर जी मोबाइल सेवा सबसे पहले कौन से शहर में शुरू हुई थी? बेंगलुरु में। और वर्तमान में फ्रेंड्स फाइव जी का टाइम आने वाला है। और इसमें फोर जी में जी की फुल फॉर्म होती है जनरेशन। जनरेशन को हिंदी में बोलते हैं पीढ़ी, यानी मोबाइल्स की कौन सी पीढ़ी है? चौथी पीढ़ी है फिलहाल चल रही है, पांचवी पीढ़ी अभी आने वाली है। नेक्स्ट, एस्ट्रोजन क्या होता है? ये फ्रेंड्स एस्ट्रोजन होता है मादा प्रजनन हार्मोन। मादा प्रजनन हार्मोन होता है एस्ट्रोजन, याद रखें। I R N S S एक स्वतंत्र क्षेत्रीय नौवहन संचार उपग्रह है, इसे किस देश ने विकसित किया है? तो फ्रेंड्स नाम में जैसे कि इसकी फुल फॉर्म में इंडिया का नाम आ रहा है तो इंडिया ने इसको विकसित किया है। किस कंपनी ने मोबाइल मैसेजिंग सर्विसेज व्हाट्सएप को खरीद लिया है? तभी आप व्हाट्सएप शुरू करते हैं तो नीचे लिखा हुआ आता है फ्रॉम फेसबुक, तो फेसबुक पर कंपनी ने फ्रेंड्स इसको खरीद रखा है। किसको? व्हाट्सएप को। नेक्स्ट, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या होता है? सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? कंप्यूटर का ये एक ये प्रमुख भाग होता है, प्रोसेसिंग के काम आता है। इसको ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं, यानी कंप्यूटर का दिमाग भी बोलते हैं। फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
नेक्स्ट, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो इस गैस का नाम है फ्रेंड्स एसीटिलीन। एसीटिलीन वो गैस है और इसको एक और नाम देते हैं एथिलीन। ये वो गैस है जिसको फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के काम आती है। शरीर में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संग्रहित होता है? तो ये संग्रहित होता है ग्लाइकोजन के रूप में। शरीर में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है। जीव कोशिका में राइबोसोम का कार्य क्या होता है? तो इसका कार्य होता है प्रोटीन का संश्लेषण। राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन का संश्लेषण करता है। नेक्स्ट, जीवाश्म रिकॉर्ड के अनुसार अब तक ज्ञात सबसे बड़ा पक्षी कौन सा था? तो इस पक्षी का नाम है फ्रेंड्स एपीओर्निस मैक्सिमस। इसको एलिफेंट बर्ड भी बोल देते हैं, सबसे बड़ा पक्षी दुनिया का। नेक्स्ट है, पृथ्वी के केंद्र से छत्तीस हजार किलोमीटर ऊपर भूमध्य रेखा के चारों ओर परिक्रमा करने वाला उपग्रह कौन सा, को, कैसा उपग्रह कहलाता है फ्रेंड्स? ये जियो स्टेशनरी उपग्रह, जियो स्टेशनरी उपग्रह इनको बोलते हैं। विश्व की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो इनका नाम है फ्रेंड्स वेलेंटीना तेरेस्कोवा। दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं और ये किस देश से हैं? यू डबल एस आर से। यू एस एस आर का अब वर्तमान में नाम क्या है? रूस। ये रूस का पुराना नाम है फ्रेंड्स। तो पहली माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? जुंको तेबेई। वो किस देश की थी? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। भारत की पहली महिला थी बछेंद्री पाल, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली। और भारत की अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन थी? कमेंट्स में लिखकर बताइए। पहले पुरुष थे राकेश शर्मा। एलिसा टेस्ट किसकी पहचान के लिए होता है? तो फ्रेंड्स ये टेस्ट होता है एच आई वी संक्रमण की पहचान होता है, पहचान के लिए, एच आई वी एड्स की पहचान के लिए एलिसा टेस्ट होता है। कैंसर की पहचान के लिए कौन सा टेस्ट होता है? जल्दी से कमेंट्स में लिख दीजिए। एलिसा टेस्ट होता है या फिर बायोप्सी होता है या फिर और कोई टेस्ट होता है। किस हार्मोन विटामिन को हार्मोन माना जाता है? तो इस विटामिन का नाम है विटामिन डी। विटामिन डी को हार्मोन भी बोलते हैं। विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरोल। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष को इंग्लिश में बोलते हैं लाइट ईयर। लाइट ईयर किसकी इकाई है फ्रेंड्स? ये दूरी मापने की इकाई है, डिस्टेंस मापने की। और लंबी दूरियां इससे मापी जाती हैं, खगोलीय दूरियां मेनली।
नेक्स्ट, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है? बेकिंग सोडा होता है फ्रेंड्स, इसका शॉर्ट में नाम खाने वाला सोडा, जो हम खाने में यूज करते हैं। तो इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट इसका रासायनिक होता है। और सोडियम कार्बोनेट अभी थोड़ी देर पहले पूछा गया था, वॉशिंग सोडे का रासायनिक नाम होता है। तो सोडियम बाई में और सोडियम कार्बोनेट में डाउट हो जाता है, नाम एक सा है दोनों का। तो ये खाने के बाद बाई होती है, बाई एक रोग होता है, तो इस कारण से खाने वाले सोडे में बीच में बाई आ जाता है, बाकी नाम सेम ही है दोनों का। तो friends next question, N H C O three इसका फॉर्मूला होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट। याद रखिए friends, calcium sulphate C A S O four. सूर्य के प्रकाश से शरीर को कौन सा विटामिन बनता है? सूर्य का प्रकाश अपने शरीर में कौन सा विटामिन बनाता है? इस विटामिन का नाम है विटामिन डी, रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल। सौर ऊर्जा को बिजली में परिवर्तित करने के लिए कौन सी युक्ति प्रयोग की जाती है? सौर ऊर्जा को बिजली में बदलने के लिए इस युक्ति का नाम है प्रकाश वोल्टीय सेल। प्रकाश वोल्टीय सेल युक्ति का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, सूर्य में ऊर्जा किस प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होती है? तो इस प्रोसेस का नाम है फ्रेंड्स नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन इसका आंसर रहेगा। और ये फ्रेंड्स मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है फीमर, जांघ की हड्डी भी बोलते हैं इसको। सितारों की दूरी किस में मापी जाती है, कौन सी इकाई है? तो अभी अभी क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स, प्रकाश वर्ष किस तरह की इकाई है, लाइट ईयर किस तरह की इकाई है, तो ये खगोलीय दूरी नापने की इकाई है। तो सितारों की दूरी भी प्रकाश वर्ष में नापते हैं, लंबी डिस्टेंस प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इस सिद्धांत का नाम है फ्रेंड्स पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इस पर यह कार्य करता है ऑप्टिकल फाइबर। स्तनधारियों के रक्त में सबसे बड़ी कोशिकाएं कौन सी होती हैं? तो सबसे बड़ी कोशिकाएं यानी सेल स्तनधारियों के रक्त में कौन सी होती हैं? ये होती हैं फ्रेंड्स मोनोसाइट्स, मोनोसाइट्स होती हैं। मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? तो फ्रेंड्स फीमर वो अस्थि है जो मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि होती है। और सबसे छोटी अस्थि यानी सबसे छोटी हड्डी मानव शरीर की वो होती है स्टेपिस। स्टेपिस कहाँ पर होती है? कान की हड्डी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वैक्यूम ट्यूबों के साथ कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर बने होते थे? तो फ्रेंड्स यहाँ इन्होंने गलत आंसर लिख रखा है, तो इसका आंसर रहेगा प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर, फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर 1942 से 1956 के बीच जो बने थे सबसे पहले, उस पीढ़ी के कंप्यूटर वैक्यूम ट्यूब्स की मदद से बनाए गए थे। वैक्यूम ट्यूब्स इनका मेन पार्ट था, तो यहाँ पर ये गलत है फ्रेंड्स, ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु के तीन घटकों में से सबसे कम द्रव्यमान किसका होता है? तो फ्रेंड्स तीन घटकों में से सबसे कम द्रव्यमान किसका होता है? इलेक्ट्रॉन का। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में सबसे हल्का कौन सा होता है? इलेक्ट्रॉन। वायुयान और रॉकेट बनाने के लिए कौन सी धातु प्रयोग की जाती है? एरोप्लेन और रॉकेट बनाने में कौन सी धातु प्रयोग होती है? इस धातु का नाम है फ्रेंड्स एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम धातु सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाती है। सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था फ्रेंड्स, इसको इंग्लिश में बोलते हैं theory of relativity, Albert Einstein ने दी थी। अल्बर्ट आइंस्टीन की सबसे महत्वपूर्ण खोज थी ये सापेक्षता का सिद्धांत। कौन सी शिरा फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त लाती है? तो इस शिरा का नाम है पल्मोनरी वेन, फुसफुस शिरा भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो इसके आविष्कारक हैं रूडोल्फ डीजल। रूडोल्फ डीजल इसका आंसर रहेगा। किस कोशिकांक में प्रोटीन का संश्लेषण होता है? तो पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, राइबोसोम में। राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। ओराइजा स्टाइवा ये किसका वानस्पतिक नाम है? तो ये किसका वानस्पतिक नाम है? धान का। मनुष्य के बाल किस प्रोटीन से बने होते हैं? इस प्रोटीन का नाम है केराटिन। केराटिन के बने होते हैं मनुष्य के बाल। और मनुष्य के त्वचा का रंग और बालों का रंग, नाखूनों का, ये सभी रंग किसके कारण डिसाइड होते हैं? मेलानिन के कारण। मेलानिन, याद रखिए फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिस्कोग्राफ का आविष्कारक किसने किया था? क्रिस्कोग्राफ का इसके आविष्कारक हैं फ्रेंड्स जगदीश चंद्र बसु। जगदीश चंद्र बसु ने क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किया था। और ये यंत्र किस काम आता है फ्रेंड्स? पौधों की वृद्धि नापने में। पौधों की वृद्धि नापने में इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। किस माध्यम में ध्वनि सबसे तेज चलती है? तो फ्रेंड्स वो माध्यम है ठोस, सॉलिड में ध्वनि सबसे तेज गति करती है, याद रखें। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सबसे biggest planet our solar system is Brihaspati यानी जुपिटर।
कौन सा विटामिन धातु परमाणु युक्त होता है? परमाणु युक्त होता है कौन सा विटामिन है वो? Vitamin B twelve. तो फ्रेंड्स एक और विटामिन है जिसको हार्मोन विटामिन भी बोलते हैं, जिसमें कौन से विटामिन है वो है विटामिन डी। अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था। और स्कर्वी रोग फ्रेंड्स, और विटामिन बी टू का साइनोकोबालामिन इसको बोलते हैं, साइनोकोबालामिन ये इसका नाम होता है, रासायनिक नाम। नेक्स्ट देखते हैं, डायनामाइट का आविष्कार कौन है? तो इसका आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबल ने। अल्फ्रेड नोबल का सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार था फ्रेंड्स कौन सा? डायनामाइट। और डायनामाइट क्या काम आता है फ्रेंड्स? विस्फोट करने में, पहाड़ियों वगैरह में बड़ी बड़ी चट्टानों को तोड़ने में, विस्फोट करने में काम आता है। लेकिन वर्तमान में इसको और ही काम में लिया जाता है, बमों वगैरह में। तो इसके आविष्कारक थे अल्फ्रेड नोबल, जिनके नाम पर नोबल अवार्ड्स की घोषणा, नोबल अवार्ड्स दिए जाते हैं इन्हीं के नाम पर, अल्फ्रेड नोबल के नाम पर। हर साल इनके जन्मदिवस दस दिसंबर को ये अवार्ड दिए जाते हैं। तो ये हैं डायनामाइट के आविष्कारक। तो अगला क्वेश्चन, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज को क्या कहते हैं? इसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स? जैविक कैंची भी बोलते हैं। सी ओ टी, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसके एक अणु में इलेक्ट्रॉन होते हैं बाईस। ब्लूटूथ का आविष्कार किस कंपनी ने किया था? ब्लूटूथ फ्रेंड्स डाटा ट्रांसफ़र करने में आता है, काम आता है वायरलेस। वायरलेस एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में डाटा ट्रांसफ़र हम कर सकते हैं ब्लूटूथ की मदद से। सबसे पहले इसका आविष्कार किसने किया था? एरिक्सन कंपनी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा उपकरण नमी को नापता है? इस उपकरण का नाम है फ्रेंड्स हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर क्या करता है? नमी को नापने में काम आता है। मनुष्य की लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? तो मनुष्य की लार में एक एंजाइम पाया जाता है, उसका नाम है टायलिन। टायलिन एंजाइम मनुष्य की लार में पाया जाता है। यूएसबी का विस्तृत अर्थ क्या होता है? कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। कंप्यूटर में फ्रेंड्स छोटे छोटे तारों से जोड़ते हैं एक दूसरे कंपोनेंट्स को हम, एक दूसरे पार्ट्स को, तो उनको बोलते हैं यूएसबी। यूनिवर्सल सीरियल बस इनको बोलते हैं, यूएसबी की फुल फॉर्म होती है। जल का घनत्व किस तापमान पर अधिकतम होता है? तो जल का घनत्व सबसे ज़्यादा किस तापमान पर होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। फ्रेंड्स सबसे हर महीने GK QUIZ CONTEST आयोजित किए जाएंगे, तो ये रूल्स आप वीडियो को पुश करके पढ़ लें। GK QUIZ CONTEST के जो रेगुलरली कमेंट्स कर रहे हैं मेरे वीडियोज़ के, रेगुलरली सही जवाब दे रहे हैं, उनके लिए ये QUIZ CONTEST है। और जो नहीं भी दे पा रहे हैं आगे जुड़ जाएंगे तो उनके लिए भी है फ्रेंड्स। अभी तक कोई भी नहीं मिला है, कल से दो दिन से किसी ने भी इसके लिए पार्टिसिपेट करने के लिए आ नहीं भरी है। तो फ्रेंड्स क्रेस्कोग्राफ के आविष्कारक कौन है? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। आप ईमेल पर जिस भी वीडियो का स्क्रीनशॉट भेजेंगे उसी वीडियो के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। जिस तरह से इन दोस्त ने भेजा है इस वीडियो का स्क्रीनशॉट, तो एक वीडियो को लाइक और फ्रेंड्स उसमें कमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट इस तरह से भेज दीजिए। मेरे पास ईमेल के माध्यम से आपको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से जुड़े रहिए। वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए। शेयर करते हुए स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। धन्यवाद।